नमस्कार दोस्तों कैसे वाप आज हम आपके लिए कराया है राष्टिय स्वास्त मिशन में निकलोई भरती के बारे में राष्टिय स्वास्त निगम में भरती निती है और इस पोश्ट को यदि आपको अपलाई करना है तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकरी बताएंगे कि आप किस तरीके से इस पोश्ट को अबलाय कर सकते हो और जॉब पासकते हो पर आगे जाने के पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि इस वीडियो के description में हमने आपको important link दी है जिस पर आप click करकर हमारे official website जाने की gbtjob.com के इस page पर आ सकते हो जहाँ पर इस job के जानकरी अच्छी दरेगे से दी गई है तो यहाँ पर आकर इस article को आप आसनी से read कर सकते हो और read करने के बाद जो bottom में हमने आपको दो links दी है official notification की पर official website की जो link है उस पर आकर आप आसनी से इस job के संबंदित पूरी जानकरी प्राप्ट करकर इस post को apply कर सकते हो तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो जो vacancy है पूने महाराष्टर में हो रही है तो select होने पर आपकी posting पूने महाराष्टर में होगी post का नाम है accountant number of vacancies याप पर अच्छी कासी है 93 vacancies है और प्रतिमा आपको वेतन है आपर अच्छा खासर मिल जाएगा as per rules कहा गया है याने कही organization याने जिल्ला परिशद पूने के rules के आधार पर आपको यहाँ पर base scale मिल जाएगा category wise distribution बताया गया है eligibility criteria के बार में जानकरे देख लेते है तो apply करने के लिए आपको minimum become होना ज़रूरी है mcom with tally computer knowledge जिनके पास है उमिदवारों के पास वे apply कर सकते है तो यहाँ पर आपको become complete किया होना ज़रूरी है और mcom pass उमिदवार apply कर सकते है पर आपको यहाँ पर tally और computer का knowledge होना ज़रूरी है और साथी साथ marati और English typing आपको आनी ज़रूरी है age limit as per rules है तो organization के rules के आधार पर आपका age limit यहाँ पर होना ज़रूरी है age relaxation यहाँ पर applicable है जो कि as per rules है जो कि SCST category candidates के लिए 5 साल का age relaxation यहाँ पर रखा गया है OBC category candidates के लिए 3 साल का और PWD candidates के लिए 10 साल का age relaxation यहाँ पर दिया गया है application fee आपको यहाँ पर बरनी है और online application fee आप भर सकते हो debit card, credit card के द्वारा आया इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा भी आप application fee भर सकते हो starting date apply करने के लिए 29-10-2018 यानि 29 October से online आवेदन करना शुरू हो चुका है और 19 November तक आप इस post को apply कर सकते हो तो दोस्तों देखा जाए तो आपके पास 19 November तक का time है तो जो भी हमार उमेदवार इस post को apply करना चाहते है 19 November के पहले आपका आवेदन भेज दीजेगा या और अल्लन तरीके से इस post को apply करिएगा क्यूंकि last date के बाद आपका application स्विकारा नहीं जाएगा तो फिलाल बढ़ते हो official notification के और क्या हमें जानकरे मिल रही है तो यहाँ पर आप देख सकते हो अधिकारी याने officer के पोस्ट के लिए भरती हो रही है तो बहुत से वेकेंसी से आपर हो रही है अच्छी तरीके से वेकेंसी के बार में जानकर आपको बताय गई है तो दोस्तों कुछ इस तरीके से भरती हो रही है बहुत अच्छी वेकेंसी है वेतन आपको यहाँ पर अच्छा कासा मिल जाएगा और साथी साथ education qualification के बार में भी आपको अच्छी तरीके से जानकरी बताय गई है तो आपको apply करने में दिक्कत नहीं होगी तो दोस्तों कुछ इस तरीके से भरती हो रही है बहुत अच्छी वेकेंसी है और पूने में हो रही है तो हमारे जो भी मदार पूने से है तुरंत इस पोस्ट को apply करेगा important documents कौन से कौन से आपको attach करने है उनके भी बारे में यहां पर जानकरी बताय गई है तो यहां पर यह जो लिस्ट है इसे आप देख लीजएगा और जितना जल्दी हो सकते हो तुरंत apply करकर आपका application निशित करें आशा करते हैं वीडियो आपके पसंद आई होगी यह वीड करें हम आपके साथ मिलेंगे ऐसे किसी और वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद कर दो कर दो कर दो